तो दोस्तों आज है ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ स्पेसिफिक कंपनी की शेयर के बारे में जिसमें आज भारी भरकम गिरावट देखने को मिला। इनमें दोस्तों एक चीज़ आपको कॉमन नजर आएगा, उसके साथ साथ ये गिरावट के पीछे एक्चुअल कारण क्या है जानेंगे इस वीडियो पे। साथ ही साथ ये सारे शेयर में अगर और ज़्यादा गिरावट हो गया तो कहाँ तक गिर सकता है ये भी डिस्कस करेंगे। साथ ही में आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है ये सारे कंपनी की शेयर को लेके। तो एक एक करके शुरुआत करते हैं। सबसे पहले IRFC जो कि आज गिरावट हुआ लगभग छः परसेंट के आसपास। IRCON इंटरनेशनल की बात करें लगभग सात साढ़े सात परसेंट की गिरावट रहा। नेक्स्ट RVNL के अंदर भी छः परसेंट के करीब करीब गिरावट हुआ। नेक्स्ट अगर हम बात करें MMTC, यहाँ पे भी लगभग पाँच परसेंट की लोअर सर्किट इवेंट लग गया। उसके साथ साथ राइट्स लिमिटेड की बात करें साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट। इवन रेलटेल के अंदर भी मोर देन सेवन परसेंट की ड्रॉप आज देखने को मिला। साथ ही साथ IRCTC के अंदर इवन आज लगभग चार परसेंट से ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो जो कंपनी का आपको मैं शेयर दिखाया उनमें MMTC को छोड़ के यहाँ पे सारे के सारे जो कि रेलवे सेक्टर से जुड़ा हुआ कंपनी है और ये सारे कंपनी की में एक आपको कॉमन चीज़ नज़र आएगा, वह सारे पीएसयू कंपनी मतलब सरकारी कंपनी। अब दोस्तों मैं आपको सैटरडे के दिन शाम के लगभग सात आठ बजे के आसपास एक वीडियो पोस्ट किया था। याद कीजिए मैं उस वीडियो में क्या कहा था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लान कर रहा है कि नेक्स्ट छः से आठ महीने के भीतर भीतर बहुत सारे ऐसे स्पेसिफिक सेक्टर के ऊपर OFS लॉन्च हो सकता है, जिसका थोड़ा बहुत झलक हमें रिसेंट टाइम पे भी देखने को मिल गया। SJVN का OFS, रिसेंटली हुडको का OFS आया था लास्ट ट्रेडिंग वीक पे, उसके पहले RVNL का OFS आया था। तो आप देख सकते हो न्यूज़ का हेडलाइन कुछ ऐसा है कि MC exclusive central plan OFS in defence, railway, fertiliser, coal PSU to meet minimum public share holding. साथ ही साथ हमने देखा था ये न्यूज़ का सोर्स दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि देखिए अक्सर होता है कि खबर ऐसे ही मतलब आ जाता है अफवाह टाइप का, कभी कभी हमने देखा ब्रोकरेज की तरफ से हिंट मिलता है। तो ये दोस्तों कोई ब्रोकरेज या कोई अफवाह नहीं है। आप देख सकते हो ये आया है अ सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल की तरफ से, तो मतलब आप बोल सकते हो ये 70 से 80% एकदम पक्का न्यूज़ है। और यहाँ पे क्लियर कट मेंशन किया उनके तरफ से, मतलब जो सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल है उनका नाम तो यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं किया, पर उनके तरफ से यहाँ पे जो हिंट मिला है कि the government is planning an offer for sale यानी OFS pipeline to offload stake in the at least six public sector undertaking यानी PSU, इंक्लूडिंग जैसे कि देखिए किसका किसका नाम है, IRFC, IRCON international, Mazagon Dock. Even आज डिफेंस में भी काफ़ी गिरावट हुआ, HL भी गिरा, BDL भी गिरा, मझगांव डॉक तो बढ़िया से पीटा। उसके बाद देखिए NLC India limited, साथ ही साथ देखिए नीचे और भी कुछ कंपनी का नाम मेंशन किया जो कि फर्टिलाइजर सेक्टर से बिलोंग करता है, जैसे कि नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड हो गया, राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर हो गया। तो ये सारे शेयर हमने देखा, जैसे कि राष्ट्रीय फर्टिलाइजर की बात करिए तो आज दस परसेंट पीटा, दस परसेंट पीटा दोस्तों। तो सबसे पहला रीज़न ये हो गया कि आज देखिए जो ये न्यूज़ हमने देखने को मिला था लगभग लास्ट ट्रेडिंग वीक पे, तो कहीं ना कहीं मार्केट भी थोड़ा बहुत यहाँ पे घबराया हुआ है कि ये सारी कंपनी में कभी भी ओएफएस आ सकता है। अब जैसे कि आपको मालूम है कि ओएफएस मतलब ऑब्वियसली डिस्काउंटेड प्राइस में लॉन्च होता है ओएफएस, ठीक है। तो जिस वजह से ये सारे शेयर में गिरावट देखने को मिला। नेक्स्ट जो दूसरा रीज़न है दोस्तों, अगर आप देखो कि आज ना केवल ये सारे सेक्टर्स पे या ये सारे स्पेसिफिक शेयर पे गिरावट हुआ, बल्कि बहुत महीनों बाद मैं बोलना चाहूँगा कि निफ्टी फिफ्टी जो है मोर देन वन परसेंट क्रैश हुआ। तो आप समझ सकते हो one point three four percent crash होना निफ्टी फिफ्टी में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आज से लगभग दो हफ्ता पहले भी हमने देखा था जब जंग शुरू हुआ था उस दिन भी, मतलब जंग शुरू हुआ था उसके दिन नेक्स्ट डे जब मंडे बाजार ओपन हुआ था, इवन एक परसेंट ज़्यादा नहीं गिरा था, ज़्यादा पुराने बात नहीं है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए ओवरऑल मार्केट का जो सेंटीमेंट था वो भी काफ़ी बेरिश था, तो जिस वजह से गिरावट हुआ। नेक्स्ट जो मैं आपको बोल रहा था कि यहाँ पे एक्चुअली आज पीएसयू सेक्टर में सच में बहुत ज़्यादा गिरावट हुआ, उसका और एक एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए आज जो निफ्टी की जो पीएसयू बैंक है, ये तो मैं, मैंने आपको दिखाया जो पीएसयू रेलवे सेक्टर पे है या डिफेंस सेक्टर में, इवन निफ्टी जो पीएसयू बैंक है वहाँ पे भी आप देख सकते हो आज के दिन पे कितना 3.91% ड्रॉप हुआ। तो आप समझ सकते हो आज कहीं ना कहीं पीएसयू सेक्टर बहुत बढ़िया से पीटा। तो दोस्तों ये दो रीज़न हो, हो सकता है आपको क्लियर हो चुका है, एक ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट, सेक्टरल वाइज गिरावट, और दूसरा जो यहाँ पे ओएफएस आने का एक डर। अब बात यह कि ये सारे शेयर अगर और गिर गया तो कहाँ तक गिर सकता है, तो सबसे पहले एक एक करके बात करेंगे, देखते जाइए। और दूसरा मैं आप सभी को एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, आज रात की साढ़े दस की वीडियो जरूर देखना। उस वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट डे बाजार किस तरह मूव करेगा, किस तरह ओपन होगा, वो सारे डिटेल हम जानकारी दे देंगे। साथ ही साथ और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो कि आगे वीडियो में कवर करेंगे। फिलहाल दोस्तों IRFC से शुरू करेंगे। IRFC की बात करें तो बहुत जल्द कंपनी का रिजल्ट आउट होगा, दो तारीख को ध्यान देना, दो तारीख कंपनी का रिजल्ट आउट होगा और इस बार शेयर होल्डर को डिविडेंड भी मिलेगा। तो मतलब कंपनी इस बार डिविडेंड डिक्लेयर करेगा क्वार्टर टू रिजल्ट के साथ। तो दो तारीख तो ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। अब बात यह कि लास्ट छः महीने का अगर हम चार्ट पैटर्न को देखें तो देखिए शेयर इस लेवल के आसपास जो कि फिफ्थ सितंबर यानी सितंबर के फर्स्ट वीक पे आया था, उसके बाद देखिए थोड़ा बहुत करेक्शन हुआ था, सिक्सटी एट रुपीज़ तक पहुंचा। उसके बाद देखिए शेयर अपना सीधा सीधा ऑल टाइम हाई टच किया था लगभग नाइन्टी टू रुपीज़ पे। यानी इस लेवल से अगर गिरावट होता है तो दो इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ रहा है, मतलब जो एक रेंज की बात करें तो लगभग सिक्सटी एट रुपीज़ से सेवेंटी रुपीज़ के आसपास। तो आप समझ सकते हैं इस लेवल पे एक अच्छा एंट्री पॉइंट भी बन सकता है। मैं क्यों बोल रहा हूँ कि यहाँ पे एंट्री पॉइंट हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी देखिए इसका जो ऑल टाइम हाई है नाइन्टी टू रुपीज़ और आज की डेट पे शेयर क्लोजिंग दिया सेवेंटी टू रुपीज़, यानी नियर अबाउट ट्वेंटी वन से twenty two percent discounted price में तो आज ही ये शेयर मिल रहा है। अब देखिए कि सरकार इतना ज़्यादा बेवकूफ़ नहीं, नहीं है कि ऑलरेडी जो कंपनी का शेयर आपको बाईस परसेंट डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रहा है उसके ऊपर और दस परसेंट की डिस्काउंट में लाके इसके ऊपर ओएफएस लॉन्च करे, ठीक है। तो जिस वजह से इसमें ओएफएस आने का चांस काफ़ी कम है। जैसे जैसे मार्केट का सेंटीमेंट बुलिश होगा वैसे वैसे आपको रिकवरी भी दिख जाएगा। बट हाँ, ये बात एकदम सौ प्रतिशत पक्का है कि कभी भी इसमें ओएफएस आ सकता है, मतलब नेक्स्ट साल में तो डेफिनेटली नाइन्टी परसेंट गारंटी इसमें आएगा ही आएगा, क्योंकि सरकार एक मोटा स्टेक सेल जरूर करेगा खासतौर से चुनाव के पहले। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर दोस्तों IRCON इंटरनेशनल, यहाँ पे भी हमने देखा था लास्ट कुछ समय से काफ़ी तेज़ी देखने को मिला, जबकि लास्ट ट्रेडिंग वीक को आप देख सकते हो लगभग बीस परसेंट तीन चार दिन के अंदर मूव कर गया था। आज की रेट पे एकदम से गिरावट हुआ, लगभग सात परसेंट क्रैश करके शेयर क्लोजिंग दिया।
तो इस लेवल पे हमने देखा था शेयर आया था आज 143 में क्लोजिंग दिया था, ये देखिए, जो कि सितंबर की सेकेंड वीक पे। उसके पहले बात करें तो देखिए शेयर यहाँ पे अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया था लगभग 170 के अराउंड। तो अगर हम बात करें ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो लास्ट टाइम हमने देखा था सितंबर की थर्ड या फोर्थ वीक पे जहाँ पे सपोर्ट मिला था, यानी एक सौ पैंतीस रुपये के आसपास, 135 से 140 ये जो रेंज है ये एक बढ़िया सपोर्ट लेवल बन सकता है जो कि IRCON के शेयर के लिए। बाकी मैं बोलूँगा इमीडिएटली यहाँ पे सेल भी करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी एंट्री लेने का भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर भी सरकार कभी भी अपना स्टेक सेल कर सकता है। क्योंकि अगर आप देखोगे दोस्तों IRCON इंटरनेशनल का भी काफ़ी अच्छा स्टेक है सरकार के पास, मतलब लगभग 73% के आसपास। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं इसमें देखिए कुछ हद तक अपना स्टेक सेल भी किया, यानी बड़े इन्वेस्टर्स इसमें सेल किया स्टेक। तो जिस वजह से मैं बोलूँगा यहाँ पे इमीडिएटली इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। बाकी आपका अगर शेयर है तो आप कंटिन्यू कर सकते हो। सेम चीज़ RVNL के अंदर भी मैं बोलूँगा, RVNL का भी शेयर हमने देखा था लास्ट छः महीने का, अगर हम चार्ट पैटर्न उठा के देखिए शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच किया था लगभग 200 के आसपास। उसके बाद देखिए शेयर में अच्छे से करेक्शन हुआ था। शेयर जहां पे आके सपोर्ट मिला था वो लेवल से लगभग 150 से लेके 155 का लेवल, क्योंकि ये जो 150 का लेवल था ना, ये ब्रेक करने से पहले, इसके पहले हमने देखा था मल्टीपल टाइम्स देखिए शेयर में जो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला था, बहुत बार यहाँ पे रिजेक्ट भी होता। फाइनली जब ये शेयर मतलब RVNL का शेयर फर्स्ट वीक पे सितंबर की ये लेवल ब्रेक करके ऊपर पहुंचा, तब हमने देखा डेढ़ सौ के आसपास काफ़ी बढ़िया सपोर्ट भी मिला था। तो I don't think इस बार डेढ़ सौ के लेवल ब्रेक करके ऊपर मतलब नीचे जा सकता है, बट यहाँ से आपको लिए एक बढ़िया एंट्री पॉइंट भी हो सकता है, क्योंकि खास करके आज की डेट पे दोस्तों रेलवेज के अंदर बहुत अच्छा काम कर रहा है कंपनी और लगातार इसको कॉन्ट्रैक्ट भी मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें MMTC, तो MMTC के अंदर मैं आप, आपको शुरू में बोलूँगा यहाँ पे एकदम ही अवॉइड कीजिए, मतलब आपके पास अगर शेयर है तो उस केस में कुछ इमीडिएटली करने की जरूरत नहीं, ऑब्वियसली आप अगर लोअर सर्किट लगता है लगातार तो इसमें आप सेल भी नहीं कर सकते। बट यहाँ पे सरकार एक मोटा स्टेक सेल कर सकता है, क्योंकि लगभग नाइन्टी परसेंट के करीब करीब यहाँ पे सरकार की स्टेक है। तो आप समझ सकते हो लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास यहाँ पे stake sale government of India द्वारा हो सकता है, क्योंकि 75% के नीचे लाना ही पड़ेगा। जिस वजह से हमने देखा शेयर लगातार ऊपर अपर सर्किट लगते लगते एकदम से लास्ट कुछ दिनों से लोअर सर्किट देखने को मिला। ठीक है, तो इससे मैं आपको बोलूँगा आप दूरी बना के रखिए तो ही अच्छा है। बाकी मैं बोलूँगा इमीडिएटली ये सारे शेयर्स एटलीस्ट सेल करने की जरूरत नहीं, कंपनी अच्छी कंपनी है। बाकी अगर आपको परचेस करना है तो IRFC और RVNL ये दो शेयर मैं आपको प्रेफर कर सकता हूँ। बाकी देखिए खुद अच्छे से इसको बस स्टडी करना, प्रॉपर एनालाइज करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना, ना करना वो कंप्लीटली आपके आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी दोस्तों इस Video के मैं वाइंड अप करता हूँ। Video अच्छी लगे तो प्लीज़ Video को लाइक करना, कोई भी डाउट्स आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।